कि यह जातो बही खाता लेका करमें कांट एंजी के अंतरकत हम आज अध्यन करेंगे अंस पूंजी लेखे अध्याई के अंतरकत अंस इंको हम शेयर कहते हैं यह क्या कहलाते हैं अंश क्या है क्या है हम देखते हैं किशी बी व्यापार 5 में साजदारी व्यावसाय महले करता है। दूसरा वहीं साजदार old वह अपनी व्यक्तिगत पूंजी का संचालिद करता हैं अब चुकिない आपаче जो की बहुत सारे लोगों के एक समू होता है जिसकी पूंजी जो है छोटे-छोटे भागों में बटी होती है और कंपनी का स्वयम का एक अस्तित्व जो है अपने सदस्यों से अलग होता है तो यहां पर कंपनी को जो हमने पूरी वह में संगया दिती कि कंपनी जो है एक क्रत्रियम व्यक्ति के ऊपर एक रूप में माना जिया तो चुकि क्रत्रियम व्यक्ति होने के कांड़ कंपनी जो है स्वयम पूंजी को एकत्रत नहीं कर सकती जिस प्रकार से एकल व्यावसाय मे तो यहां पर company की जो है अधिक मात्रा में पूंजी की आवशक्ता होती है company जो होती है बहुत large scale पर पादन करती है तो उसको बड़ी मात्रा में पूंजी की आवशक्ता होती है अब यह पूंजी जो है वो कुछ व्यक्तियों से एकत्रित करती है यहां company की जो पूंजी है वो छोटे छोटे भागों में बटी होती है और यही छोटे छोटे भाग की पूंजी जो है company की अंस पूंजी कहलाती है अर्था जो company की एक पूंजी होती है पूंजी के छोटे छोटे भाग होते हैं हिस्से होते हैं और यही छोटे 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 प वों पूंजी कहले हैं कूंपनी पूंजी हैं एक रसलन हजार भागों में बटी यहां आपर जो है जो इसस को लेते हैं युकरा के अंसधारी कहलाते हैं यो जो हिस्से हैं जो यह लिया हुआ है ये क्या कहलाते हैं उसके इस्सेदार comes से आसा है सिय कंपनी की पूझी में हिस्सा यहां से हैं पोड़ा की जी का एक श्शा है और इसमें सामिल यह कहलाता है ले इसके बाद दो प्रकार होते हैं आज सम्ता अंस या साधान अंस और दूसरा होता है पूर्वा दिकारी अंस पहले जो प्रकार है सम्ता या साधान अंस यह वे अंस कहलाते हैं जो कि पूर्वा दिकारी अंस नहीं है अर्थाथ इनको पूर्वादिकार प्राप्त नहीं है। पूर्वादिकार प्राप्त नहीं है। कुछ पूर्व अदिकार प्राप्त नहीं है लाभहांस प्राप्त करने Junior या बापस को प्राप्त करने अधिकार इनको पहले नहीं है इसमें जो खिमत्वा अधिक होती है यहां पर सभी को लाभऽांस भुखतान होने के बाद ही इनको लाभsm दिया जाता है और लावांस की दर जो होती है इनकी अनिश्चित होती है ये बास्तों में कम्पनी के स्वामी कम्पनी का स्वामी कौन होता है वही होता है जो सासी होता है जो बेवसाय में पूंजी लगाता है और लाब यहानी का जिम्मेदार होता है तो यहां पर इस पकार से हम देखते हैं कि स निश्ट है तो इस स्थिति में वो क्या है कंपणी में स्वामी कहला आप और जो तमाम प्रकार के सवी प्रकार के लावांस्व का अन्य लोग को भॉक्तान करने के पश्चात या पुंजी का भॉक्तान करने के पश्चात Г communism बसता- कि दर है वो निश्यचित नहीं होती है कंपणी के लाप पर निरभर करती है और उसी इसाथ से इनको लावा demons दिया जाता है दूसरा पर waż कारी अंसथारियों को लावश देने के पाद और तमाम प्रकार के भुबतान करने के बस्चा जो सेज अक तब यहाँ पर समता अंसधारियों को लावांस दिया जाता है। तीसरा जो है कमपनी के समापन पर इनकी पुझी का भुक्तान जो है सबसे अंत में किया जाता है। समस्त्र कार के दायतों का भुक्तान करने के पस्चाज जो है समापन के समय सबसे अंत में सम्तान्सदारियों के पूंजी की बापसी होती है फिर यह जो हैं कंपनी के बास्त्रिक स्वामी होते हैं संता जारी होते हैं यह कंपनी के बास्त्रिक स्वामी होते हैं और इन्हें संचालक मंदल के सदस्यों के चुनाओं में भार्षिक साधार सभा में भाग लेने का अधिकार होता है और मत या बोट देने का भी अधिकार हो इसकंध कंपनी को जिन अंसों की पूर्ण दे राशी ताप हो जाते हैं जैसे कि यदि एक अंस जो है कि 100 रुपे वाला है जो कि 25 रुपे आवेदन में 25 रुपे आवंटन में 25 चास रुपे यहाँ पर जो है फर्स्ट एंड सेकेंड काल में इस प्रकार तो यहाँ पर 100 रुपे जो हैं अथा जिन अंसों की पूर्ण दे राशी प्राप्त हो जाते हैं ऐसे अंस जो कंपनी ने निर्गमित किये हैं और उन अंसों पर पूर्ण राशी जो है वो प्राप्त हो गई है तो कंपनी जो है एक प्रमाण पत्र देती है जिसे इसकंद या श्ठाक कहते हैं इसकंद जो ह तो यह स्टाक या सकंदた पर इस कंद में कमपनी की तो उसको आता है जो कमपनी का अंसधारी है जिसने कंपनी के अंस्पाप्त कर लिय कंपनी उसको जो जुँए सारवध्र कैदीन निर्गमेत एक प्रमाड़ पत्र देती हैं जिसे किसी सदसुद्र धाल्यकर अंस मिश्चित होते हैं अर्थात कंपणी के द्वारा अंस प्रमाणपत्र लिये जाने का एक प्रमाणपत्र क्या कहलता है अंस प्रमाणपत्र यह एक ऐसा प्रलेख है जो एक अंस पूंजी बाली कंपणी में अंसों के स्वामित्व को प्रमाणपत्र करते हैं अर्थात यह सदस्यों द्वारा किये गए अंसों की संख्या को प्रगट करते हैं अंस प्रमाणपत्र जो है यह बताता है कि किस अंसधारी के पास कंपनी के कितने अंस हैं तथा अंसों पर सदस्यों के स्वामित्र का प्रटेक्श प्रमाण वो तहर था जिसके पास अंस प्रमाणपत्र हो अंस तलम इसाइब को अन्कित होता है यह हजार रुपे का जो भी गणर कि लिए इसका कोई अंकित दुद नहीं होता कूंकि ये इसकल कोई अंकित मूल्य नहीं होता份 में अंस का पूर्ण चुकता होना आवश्यक नहीं है अर्था जरूरी नहीं कि जितने एंस हमने निर्गमित किये हैं-जिने पर हमें application money, allotment money प्राप्त हो चुकी है या कुछ की नहीं हुई है तो जरूरी नहीं है कि हर एक अंस जो है वह पूर्ण चुकता हो अर्था सभी अंसों पर हमें बकाय रासी प्राप्त हो चुटी जबकि इसकंद उनी का तैयार किया जाता है जो पूंड रूप में हस्तांत्रित किया जा सकते हैं अंस हम कभी भी किसी को भी पूंड रूप से सीधा सीधा हस्तांत्रित कर सकते हैं जबकि इसकंद टुकणों में भी हस्तांत्रित किया जाता है इस टाक जो है वो अलग अलग भागों में बाटका टुकणों में उसको हम बेच सकते हैं है भर एक ही प्रकार के अंसों का अंकित एक समान होता है इसकंद तोकड़ों में होता है इसलिए इसकी रखम भी भिंदर होती है उन्सदारी को अंसप्रमात्र का हरे कात्षी कुर्णागां को trustee इसकन्द के लिए ऐसी कौई संख्यान निरधारित नहीं है फिर अनसथारी कंपनी का सदस्य कहलाता है अंस धारी जो होता है वो कंपणी का क्या होता है सदस्य होता है जबकि इसकंद धारी को कंपणी का सदस्य होना आभश्यक नहीं तो यह है अंस और इस्टाक या इसकंद में अंतर सामान ने अंस के बाद पूर्वा दिकारी अंस जैसा की बताया कि दो प्रकार के अंस होते हैं एक सामान समता या साधन अंस और दूसरा प्रकार जो है पूर्वा दिकारी अंस नाम से इस परषट है कि पूर्व से इनको अधिकार प्राप्त हैं ऐसे अंस जिन पर पूर्व से कुछ अधिकार इनको प्रदान की जाते हैं बोह कहलाते हैं पूर्वाधिकारी अंस तो ये बो अंस कहलाते हैं जो सामान नंस नहीं है न लावांस बास समापन पर पूर्वा दिकार प्राप्त होता है। पर्तात पुर्वाधिकारी अंसधारियों को एक निश्यत दर्स लावांस सम्ता अंसधारियों के पहले प्राप्त करने का अधिकार है। तो ये अंस जो है एक निश्यत आय प्राफ्ट करने वाली या थवा सुरक्षित बिन्योग में धन कमाने वाले बिन्योकताओं के लिए पूर्वादीकारी उपियोक्त कमाने जा जाते हैं जिस प्रकार चाहिए हम बैंक में अब भी बगएरा जमाने तो एक निश्यत आय जो ह हять वो हमें संतां doğru कंप्रापता है लेकिन यह सुरक्षित होते तो इसमें एक निश्यत दर्शया में लावांश प्राप्त होता है निश्यत अंभी सबाइ पर प्राप्त होता है और ऐसे लोग होती है जैसे दस प्रत्सत पूर्वा दिकारी अंस इसका मतलब यह है कि सो रुपे का यदि पूर्वा दिकारी अंस है तो दस प्रत्सत मतलब उसको सो रुपे में दस रुपे जो है निश्यत दर से उसको लावांस दिया ही दिया चाहेगा तो यह क्या है पूर्व से निश्य कंपनी की सवा में अपने प्रस्ताव से जोड़े हुए मैटर पर अपना मत दे सकते हैं जिनका उनसे सम्मंद है फिर कंपनी के समापन पर पूंजी बापसी समता अंसधारियों के पूर होती है यहाँ पर जो है कंपनी के समापन पर पूर्वा अधिकारी अंसधारियों को अपनी पूंजी की बापसी जो है समता अंसधारियों से पहले प्राप्त होती है यह कुछ प्रकार के जो अधिकार हैं इनको जैसे की लावांस पाने का पहले अधिकार, पुझी बापसी का प्राप्त अधिकार यह अधिकार जो हैं पूर्वादिकारी अंस, अब यहां हम देखते हैं पूर्वादिकारी अंस के प्रकार, इसके नौ प्रकार हैं प्रवर्वादिकारी अंसरता जिसको हम संचित करके नहीं रखळें। अक्सर ऐसा होता है कि यदि किसी बर्स कंपनी को लावांस नहीं हुआ, लाप्राप्त नहीं हुआ, तो उस ब्रस जो हैं, एंश्डारी को लावांसघं़ वो नहीं नहीं दिया गया। अब जो लावांस उसको उस बर्स नहीं दिया गया वो उसको अगले बर्स प्राप्त होना चाहिए लेकिन अगले बर्स इसको प्राप्त नहीं होगा तो जिन में लावांस उसी बर्स दे होता है जिस बर्स कंपनी को परियाप्त लाब हुए यदि लाब नहीं हुआ तो लाव चोल्टा है यदि कंपनी को हानी होती है और उस वर्सोंने लावांस नहीं दीया गया तो आगे आने वाले भर्सों में इनका लाभ संचित लहता है अगले भर्स इनको लाभ दिया जाएगा अगले वर्ष लाप दिया जाएगा तीसरा परिवर्तिनी पूर्वादिकारी अंस तीसरा प्रकार है परिवर्तिनी पूर्वादिकारी अंस अर्थात ऐसे अंस जिनको हम दूसरे अंस पत्रों में परिवर्तित कर सकते हैं या बदल सकते हैं दारियों को यह आदिकार होता है कि वे गैसा को समता अंसों में बदल सकते हैं आ अंसों को हम सम्ता अंसों में परिवर्दित करसकते ऐसे अपरिवर्तिनी फूर्बा दिकारी अंस कहलाते हैं यह जिनको हम इनद्शच पत्रों को किसी और अंसपत्रों में परिवर्थ quieroat नहीं कर सकते वह हैं अपर यहां असंचाई संचाई और परिवर्थिनी और अपरवर्तिनी इसके बाद हम देखते हैं भागयोक्त्ष पूरवा दिकारी अंसुत पहले तो इनको निर्दारी दर involved प्राप्त होगा इसके बाद भी यदि कंपनी में कोई लावांस बच जाता है, सेज रह जाता है तो सेज बचे हुए लावांस मेंसे भी अत्रिक्त लाव मेंसे भाग टाफ्त करने का भाग युक्त परवादिकारी अंसदारियों को अधिकार होता है पिर आभब हाग युक्त इंहें निश्चित दर्से लाभांस पाने का धिकार होता है अक्रिक पिलाम में इनका कोई हिस्सा नहीं होता अरढ़ से बचे हुए लाब में इनका कोई हिस्सदारी या नहीं होता फिर प्रत्याब भूतत पूरदिकारिय systematic इन्हें एक निश्चित दर्से हर वर्स लावांस मिलने की गारंटी दी जाती है अजसुदारियों को कंपनी के प्रत्री विश्वास बनाने के लिए यांस निर्गमित किये जाते हैं कंपनी को हानी हो चाहिए लाव हो इसे कोई मतलब नहीं प्रत्या भूतित पूर्वा दिकारी अंस यदी है तो कंपनी उन्हें हर वर्स निश्चित दर्से लावांस की गारंटी देती ही है इस परकार के अंसर जो है इसलिए जारी किये जाते हैं ताकि कंपनी पर अंसदारियों का विश्वास बन रहे हैं फिर बिमोचन सील या शोध्य पूर्वा दिकारी अंस कोई भी अंसदारा सीमित कंपनी ऐसे पूर्वादिकारी अंस पत्रों को जारी कर सकती जिनकी रासी कुछ निश्यत सर्तों के अंसाल लोटाई जा सकती है जिनको हम बोलते बिमोचन सील या शोध्य पूर्वादिकारी अंस अर्थात ऐसे पूर्वादिकारी अंस जिनको हमने अभी परचेस किया है लेकिन आवश् पूरवादिकारी कमपनी के जीवन काल में इन अंसपत्रों का सोधन नहीं होता थात इनकी पूंजी की बापसी कमपनी के जीवन काल में नहीं की जा सकते हैं जब तक कंपनी चलती रहेगी पूंजी पूर्वादिकारी अंस्पत्र के रूप में लगी रहेगी जब कंपनी का समापन होगा तो तब जो है इनका भुक्तान हम प्राप्त कर सकते हैं कर सकती है पूर्वादिकारी अंस्पत्रों कि अंतर है कि बहुत आश्शक अंतर हैं दोनों के बीच में संतांस और पूर्वादिकारी अंसु बात करते हैं यहाँ पर संतांस और पूर्वादिकारी अंसु के बीच में क्या डिफ्रेंस है इन दोनों के बीच में क्या अंतर है सबसे पहले बात करते हैं हम लावांस की इन अंसदारियों को पूर्वदिकारी अंसदारियों के बाद प्राप्त होता है चुछी हम प्रकार के पहले प्राप्त होता है दूसरा जो है लावानस की दर समता अंसधारियों के लावानस की दर जो है वो क्या है घरती बढ़ती रहती है यह कंपनी के लावानस की दर पूर्व से ही निश्यत होती है तो उनको उसी दर से लाभांस दिया जाओता है, फिर निश्यत आए, क्योंकि लाभांस की दर अनिश्यत है, इसलिए इनकी आए अनिश्यत रहती है, जबकि इनकी लाभांस की दर निश्यत है, इसलिए इनकी आए निश्यत रहती है, फिर 60, इन अंसों में अधिक 60 होता है, च जब की बात करें तो इनस पत्रों प्रसों दिश्टा होता है सब्सक्राइब प्रस का सब्सक्राइब हो सकते हैं अनका भुक्तान नहीं होगा पूर्वधिकारी जो है यह शोदनी सकते हिनका भुक्तान इसकर कर क्पर भात करते जोखिं की। चुबकि लावांस की दर यहां पर खटी बढ़ती रहती है, तो इन अंस्वống पर जोखिं अधिक मिलता भी है कभी नहीं मिलता है पूर्वा दिकारी में जो है अंसों पर जोखिम कम होता है क्योंकि इसमें नरधारित दर्स से लाबान्स प्राप्त होता है अंस पूंजी से क्या आशा है दूसरा समता अंस से आशा है और उसकी विसेस्ताइं लिखिए तीसरा अंस एवा में स्टाक के बीच अंतर स्पष्ट करिए चोथा पूर्वा दिकारी अंस से आशा है वह उसके जो प्रकार है नो प्रकार है विविन उनको विस्तार से आपको समझाना है और समता अंस वा पूंजा पूर्वा दिकारी अंसों के बीच में क्या अंतर है इनक